डायल 112 के चालकों और उनके परिजनों के लिए SR Hospital and Research Center चिकली में आयोजित निशूल का स्वास्त शिविर का समापन रविवार को हुआ तीन दिवसी शिविर में सभी चालकों और उनके परिजनों का स्वास्त परिक्षा अस्पताल के विशेशक के डॉक्टों और उनके टीम दोरा किया गया SR Hospital and Research Center चिकली में डायल 112 के चालकों और उनके परिजनों के लिए निशूल के स्वास्त परिक्षन शिविर का तीन दिवसी आयोजिन किया गया था रविवार को शिविर के समापन अउसर पर ASP Traffic कविलास टंडन और ASP ग्रामिन अनंत कुमास साहू मुख्य रूप से उपस्तित हुए पुजा अर्चना के पस्चात अतीतियों दोरा स्वास्त परिक्षन शिविर का निरिक्षन किया गया अतीतियों का स्वागत अस्पताल के चेयर्मन संजय तिवारी और डॉक्टर्स दोरा किया गया अस्पताल के चेयर्मन संजय तिवारी ने सभी तरह के चेकप और शिविर की सुविधा को लेकर अतीतियों को जानकारी दी ASP अनन्त कुमार साहू ने अपना नेतर परिक्षन भी कराया शिवीर को लेकर समाज से भी तिलोचन सिंग ने अपनी प्रतिक्रिया दी ASP अनन्त के द्वारा 112 डायल के जो करमचारी ड्रैवर हैं हमके परिवार है उनका जो मेडिकल टेस्ट तीन जी सीवीर के माध्यम से ASP अनन्त के द्वारा किया गया बड़ा जी सरानी प्रयास है जिससे की इनकी जो 24 अर्स की जूटी रहती है इनका फिटनेंस, इनका मेडिकल, इनका आई शेक अप बहुत जरूरी है जिसके लिए इनको इधर उदर ना बटगना पड़े और कम्प्लीट मेडिकल टेस्ट जो प्लिसी भाग का इस हास्पिटल के द्वारा किया गया निशूल का स्वास्त शिविर को लेकर अस्पताल के एनस्थीसिया और आईसओ इंचार्ज डॉक्टर पवन देश्मुग, प्लास्टिक सर्जन डॉक्टर विश्वमीत्र वीदयाल ने अपने प्रतिक्रिया दी नमस्कार, मैं डॉक्टर पवन देश्मुग, एनस्थेश्या तता आईस्यो इंचार्ज एसार होस्पिटल चेकली दूर। हमारे यहाँ पर 112 डायल 112 वहान चालक तता उनके परीजनों के लिए तीन दिशिया स्वास्त परिक्षम शिविर का आयोजन किया गया था इसमें करीब 200-200 वहान चालक तता उनके परीजनों ने हिस्सा लिया इस शिविर को सफल बनाने के लिए उन सबकों मैं धन्यवाद करना चाहूंगा इसके साथ ही मैं आशा करता हूं कि आगे जाके भी ऐसे स्वास्त परिक्षम शिविर हमारे आयोजित किये जाएंगे जिसका लाग इस शेतर की जन्ता को मिलेगा धन्यवाद मैं डॉक्टर विश्वामित्र विद्या प्लास्टिक सेजन के रूप में एसर होस्पीटल में काड़ रहत हूं एसर होस्पीटल के दोरा तीन दिवस ये डायल 112 के ड्राइवर एबं उनके परिवार जनों एबं उनके स्टाफ के लिए निशुपी चिकित्सा सिवीर का आयोजन किया गया जिसमें उनका स्वास्त परिछन किया गया और कम्प्लीट चेक अप किया गया जिससे वो लोग लाभान भित हुए और आगे के दिनों में भी एसर परिवार दोरा उनका स्वास्त परिछन किया जाएगा एबं अन लोगो को भी इसमें समलिफ किया जाएगा शिविर आयवजित करने का प्रयास किया जाएगा वहीं एसपी ग्रामीड अनंत कुमा साहू ने भी स्वास्त परिक्षन शिविर की प्रसंशा कर अपनी प्रतिक्रिया दी कर्मचारियों का जो स्वास परिच्षन करवा रहे हैं आज तीसरा दीन है ऐसे तो हो पाता नहीं है दिन बर लगे रहते हैं स्टाप के लोग है जो 112 के इसके परिच्षन करवाया हैं काफी मात्रा में लोगों नी किया है चेक अप किये हैं बहुत-बहुत धन्यवाद के पात करनचारी अधिकारियों का भी कर ले और प्रसंता होगी हमको साधुवाद के पात रहे हैं यह लोग इसी ताइप का प्रोग्राम करते रहे हैं यह जन्द सेवा का काम है और बहुत अच्छा काम है कई लोग को स्वास परिच्षन करा पाते हैं कई अभाह में नहीं करा पात आप लोगों को काम बहुत जादा साराली है। आप लोगों साधिवाद के पात रहें। बहुत बहुत धन्याद। आप लोगों ने हमको बुलाया और मोगियाज की। दुरुग दिले में डाइल 1-1-2 के करमचारी कारत है। आप लोगों के करमचारी तुरित करवाई करते हैं। किसी भी घटा दुरुटना के सुष्दा मिलने पड़ सी है। और पुरिष्टा निकारी दोर्या और मिसमें क्रेदों इंडियस पाप्त हुआ था कि दाइल 1-3 के करमचारी का मेरीव पर इप्राइन कराया रहा है। इसी पारता में एसाधे हास्पिटल के सौझणों के सब्सक्राइन नकप्तह भी करमचारी नकप्तहuar spoil का अब इसाथियो से क्रेधा नर के दिखुन करारे हैं। गौरतलब है कि तीन दिवसी स्वास्त परिक्षण शिवीर में अस्पताल प्रबंधन द्वारा सभी तरह की व्योस्ताइं उपलब्द कराई गई थी जिसका भरपूर लाब डायल 112 के चालकों और उनके परिजनों को मिला अंत में अस्पताल के चेर्मन संजय तिवारी ने सभी अतितियों को इस मृती चिन भेट का सम्मानित किया ग्रेंड एशियन न्यूस के लिए संजय दुबे